हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बीस ऐसी वेब सीरीज की लिस्ट जो मस्ट वॉच है, जिसे देखने के बाद आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलता है और देखकर लगता है कि आपका टाइम वेस्ट नहीं हुआ। जज्बा, हौसला, प्यार, धोखा, राजनीति, गरीबी, भेदभाव, देश में घट रही घटनाओं की सच्चाई और न जाने क्या क्या जो हम इनमें देखते हैं। और ये वो सब हैं जो हर इंसान अपनी लाइफ में अनुभव करता है और खुद को किसी न किसी तरीके से इनसे जुड़ा महसूस करता है। साथ ही हम इनकी I am D B rating और ये भी बताएंगे कि ये वेब सीरीज कहाँ अवेलेबल है। शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आप हमारी आने वाली सभी वीडियोस को देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली वेब सीरीज है Rocket Boys. इसकी कहानी डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा और डॉक्टर विक्रम साराभाई के जीवन के इर्द गिर्द घूमती है, लेकिन उनके साथ ही हिंदुस्तान के उस दौर की दास्तान पेश करती है जब भारत निर्माण की प्रक्रिया अपने शुरुआती दौर में थी। उस वक्त देश अंग्रेजों की गुलामी से आजादी की आखिरी लड़ाई लड़ रहा था। गांधी जी के अगुवाई में लोग संघर्ष कर रहे थे। उसी दौर में डॉक्टर सी वी रमन जैसे दिग्गज वैज्ञानिक के नेतृत्व में होमी जहांगीर भाभा और विक्रम साराभाई नए भारत की तस्वीर बना रहे थे। देश की आजादी के बाद साल उन्नीस सौ बासठ में जब चीन ने हमला किया तो संसाधनों के अभाव से हमारी सेना हार गई। उस वक्त हजारों की संख्या में हमारे जवान मारे गए। इसे देखकर डॉक्टर भाभा ने एटम बम बनाने का प्रस्ताव न्यूक्लियर कमेटी के सामने पेश किया, लेकिन साराभाई इसका विरोध करने लगे, क्योंकि दूसरे विश्व युद्ध के दौरान उन्होंने एटम बम की विभीषिका को देखा था। इस वजह से वो इस घातक हथियार के पक्ष में नहीं थे। इस वेब सीरीज में हिंदुस्तान के विज्ञान की विकास यात्रा को बहुत सलीके से पेश किया गया है। देश की राजनीतिक हालत भी बयां की गई है और आजादी हासिल करने की प्रक्रिया के दौरान किए गए संघर्ष को भी दिखाया गया है। इसकी स्टार कास्ट की बात करें तो जिम सरब, इश्वाक सिंह, सबा आजाद, रजीत कपूर, नमित दास जैसे एक्टर लीड रोल में नजर आए हैं। इसके डायरेक्टर अभय पन्नू है। इसे आप सोनी लाइव पर देख सकते हो। इसके I am D B rating की बात करें तो आठ पॉइंट नौ है। दूसरी वेब सीरीज है the family man. Action, suspense और थ्रिलर के शौकीन है तो मनोज वाजपेयी की web series the family man देखनी चाहिए। वेब सीरीज की खासियत ही यही होती है कि ये आपको बांधे रखती है। The family man के जरिए मनोज बाजपेयी ने ओ टी टी दुनिया में डेब्यू किया है और वो सीरीज में श्रीकांत तिवारी के किरदार में है, जो इंटेलिजेंस एजेंसी टास्क में काम करता है। इस वेब सीरीज की सबसे अच्छी बात यही है कि ये फिल्मों में बाकी इंस्पेक्टर, स्पाई और देशभक्त हीरोज की छवि से एकदम अलग है। यानी देश को आतंकी हमले से बचाने वाले हीरो की निजी जिंदगी को भी बखूबी दिखाया गया है, जिसमें वो एक middle class common family man है, जिसके सिर पर ई एम आई का बोझ भी है, जो परिवार के लिए अच्छा घर चाहता है। यानी डिमांडिंग जॉब और डिमांडिंग फैमिली के बीच सामंजस्य बिठाने वाला वो शख्स जो शायद हम और आप जैसा ही हो। देखा जाए तो घर और फैमिली तो इस वेब सीरीज का एक हिस्सा भर है, जो इस कहानी में स्पाइस और रोचकता भरती है। असल में तो ये वेब सीरीज देश और देशभक्ति पर ही है। इसकी स्टार कास्ट की बात करें तो मनोज बाजपेयी, प्रियामणि, शारिब हाशमी, नीरज माधव जैसे कलाकार लीड रोल में नजर आए हैं। इसके डायरेक्टर राज और डी के हैं। इसे आप अमेजॉन प्राइम वीडियो पर देख सकते हैं। इसके I am D B rating की बात करें तो आठ पॉइंट सात है। तीसरी वेब सीरीज है Aspirants. यह तीन दोस्तों की कहानी है जो यू पी एस सी पास करने का सपना लेकर दिल्ली के ओल्ड राजेंद्र नगर इलाके में कोचिंग कर रहे हैं, जिनकी सुबह की शुरुआत the Hindu newspaper जैसे अखबारों से होती है। कहानी में तीन दोस्तों के अलावा कुछ अन्य किरदार भी हैं जो कहानी के बीच बीच में आपको देखने को मिलेंगे। इस कहानी में एक अन्य किरदार भी है, वो है संदीप भैया। ये किरदार आपको निजी जिंदगी से ऐसे अवगत कराता है जिसे देखकर आप बहुत ही इमोशनल महसूस करेंगे। T V F aspirants web series में प्यार, परिवार, मकान मालिक समेत बहुत कुछ है जैसा कि आम जीवन में होता है। इस पांच एपिसोड की वेब सीरीज की कहानी बेहद ही शानदार तरीके से लिखी गई है। इसमें मिडिल क्लास के साथ साथ यूथ को भी टारगेट किया गया है। कहानी को बेहद ही सरल ढंग से फिल्माया गया है। इसमें यह भी दिखाया गया है कि कैसे आपके सपने को पूरा करने में आपको न जाने किन किन चीजों की कुर्बानी देनी पड़ती है। Aspirants वेब सीरीज में आपको एक उम्दा कहानी देखने को मिलेगी जिसमें आपको परिवार, दोस्त और प्यार के प्रति आपको आपका फर्ज सिखाती है और आपको मोटिवेट करती है। इसके डायरेक्टर अपूर्व सिंह कार्की हैं। इसे आप यूट्यूब पर देख सकते हैं। इसकी I am D B rating की बात करें तो इसकी I am D B rating now point दो है। चौथी वेब सीरीज है पाताल लोक। अमेजॉन प्राइम पर रिलीज हुई नौ एपिसोड की इस सीरीज कहानी की शुरुआत होती है एक होटल से, जहां चार लोग एक सीनियर जर्नलिस्ट संजीव मेहरा को मारने की प्लानिंग करते हैं। इसके बाद दिल्ली के एक ब्रिज यानी पुल से पुलिस इन चारों कॉन्ट्रैक्ट किलर्स को साजिश और मर्डर के आरोप में गिरफ्तार करती है, क्योंकि आला अधिकारी केस को ओपन एंड शट केस मान रहे हैं। इसलिए खाना पूर्ति के नाते ये केस दिल्ली के आउटर जमुना पार थाने में तैनात इंस्पेक्टर हाथीराम चौधरी को दिया जाता है। केस में कई पहलू हैं जिन्हें हाथीराम सुलझाना चाहता है, मगर चीजें कुछ इस तरह उलझी हैं कि स्वयं हाथीराम भी कंफ्यूज हो जाता है और उसे वो तमाम बातें पता चलती है जिनके मद्देनजर चारों लोग कॉन्ट्रैक्ट किलर बने थे। इस सीरीज में दो लोगों यानी संजीव मेहरा और हाथीराम चौधरी के संघर्ष को भी दिखाया गया है। कहीं न कहीं दोनों ही अपने जीवन में फेल हैं और समाज के सामने अपने को प्रूव करना चाहते हैं। सीधे शब्दों में कहें तो इस सीरीज की कहानी में मीडिया है, पुलिस है, नौकरशाही है, कॉर्पोरेट कल्चर है, कंपटीशन है और सबको धक्का देते हुए आगे निकलने की होड़ है। सीरीज की कहानी उम्दा है और आप इसे तभी रिलेट कर पाएंगे जब आप इसे देखें और अपने आसपास घटने वाले अपराध को समझने का प्रयास करें। इसकी स्टारकास्ट की बात करें तो जयदीप अहलावत, नीरज कबी, अभिषेक बनर्जी, इश्वाक सिंह जैसे कलाकार इसके लीड रोल में नजर आए हैं। इसकी I am D B rating की बात करें तो इसकी I am D B rating आठ है। पांचवी वेब सीरीज है Asur. वूट सेलेक्ट पर रिलीज हुई इस वेब सीरीज में अरशद वारसी के साथ एक्टर वरुण सोबती, अनुप्रिया गोइंका, सारबी हाशमी मुख्य भूमिका में नजर आए हैं। इस वेब सीरीज में साइंस और माइथोलॉजी को मिलाकर एक ऐसी कहानी दिखाने की कोशिश की गई है जिसे पर्दे पर देखना दर्शकों के लिए यकीनन काफी मजेदार साबित होगा। ये सीरीज एक सस्पेंस थ्रिलर है जिसमें लॉजिक और मान्यता दोनों ही एक साथ आगे बढ़ते हैं। हिंदू धर्म में असुरों को एक खास जगह प्राप्त है। इस सीरीज में भी असुरों की उत्पत्ति से लेकर उनके अस्तित्व की कहानी बयां करने की कोशिश की गई है। इसमें जहां एक और विज्ञान सही लगने लगता है तो दूसरी ओर धर्म, लेकिन अंत तक आते आते आपको ये समझ आने लगता है कि असल में सही और गलत तो कुछ होता ही नहीं है। सही मायने में ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं जिसे हर कोई अपनी जरूरत के हिसाब से सही मानने लगता है। Asur जो कि भूतकाल में हुई कुछ घटनाओं के चलते निखिल और धनंजय से जुड़ा हुआ है, उनसे संपर्क करने की कोशिश करता है, ऐसे में Asur इन दोनों को अपने पास बुलाने का एक ऐसा प्लान बनाता है जिसमें सभी उलझ के रह जाते हैं। इसके बाद शुरू होता है सीरियल किलिंग का एक खौफनाक सिलसिला। अब ये सीरियल किलर कौन है और उसका कहानी के इन तीनों ही मुख्य किरदारों से क्या रिश्ता है, इसके लिए आपको खुद ही इस सीरीज को देखना होगा। इसके I am D B rating की बात करें तो आठ पॉइंट चार है। छठी वेब सीरीज है Scam उन्नीस सौ बानवे। इसकी स्टार कास्ट की बात करें तो प्रतीक गांधी, श्रेया धनवंतरी, शारिब हाशमी, निखिल द्विवेदी, रजत कपूर जैसे एक्टर्स लीड रोल में नजर आए हैं। इसके डायरेक्टर हंसल मेहता है। इसे आप सोनी लीव पर देख सकते हैं। इसमें शानदार कंसेप्ट, उम्दा कलाकार, धाकड़ एपिसोड, दबंग कहानी है। हंसल मेहता हर्षद मेहता की कहानी लेकर आए हैं। दलाल स्ट्रीट का चीता, बेताज बादशाह, व्यापार का अमिताभ बच्चन कहे जाने वाले हर्षद मेहता ने वर्ष उन्नीस सौ बानवे में सबके होश उड़ा दिए थे। रेगिंग बुल के नाम से विख्यात हर्षद ने अपने कारनामे से बड़े बड़े व्यापारियों की नींद उड़ा दी थी। एक आम चोल के लड़के से बिग बुल बनने की यह कहानी दिलचस्प है। भारत के सबसे बड़े और चर्चित घोटालों में से एक हर्षद मेहता के इस वेब शो के बहाने बैंक, बाजार और सरकार के कई छुपे राज भी खुलते जाते हैं। सीरीज की कहानी शुरू होती है हर्षद मेहता के परिवार से, जिसके पिता का कपड़े का व्यापार है और वह चौपट हो चुका है। हर्षद शुरू से रिस्क लेना चाहता है, उसे रिस्क से इश्क है। इसके लिए वह कभी कोबरा बन जाता है, कभी आइंस्टीन का दिमाग लगाता है। ऐसा करते करते वह बन जाता है दलाल स्ट्रीट का अमिताभ बच्चन। सत्तर क्रिमिनल केसेस और छह सौ सिविल केसेस होने के बावजूद वह आम लोगों का हीरो नंबर वन था। एपिसोड दर एपिसोड उसके करामात दर्शकों के सामने आते जाएंगे। फिर उनकी जिंदगी में एंट्री होती है एक काबिल जर्नलिस्ट सुचेता दलाल की, और उसकी एक खबर से कैसे हर्षद की जिंदगी में तूफान आता है, कैसे हर्षद एक बैंक के पाँच सौ करोड़ के घोटाले का हिस्सा बनता है, ये सब आपको इस वेब सीरीज में देखने को मिलेगा। इसके I am D B rating की बात करें तो इसके I am D B rating now point तीन है। सातवीं वेब सीरीज है Panchayat, जिसके डायरेक्टर है दीपक मिश्रा। इसकी स्टार कास्ट की बात करें तो रघुवीर यादव, नीना गुप्ता, जितेंद्र कुमार इसके लीड रोल में नजर आए हैं। ये कहानी है एक शहर के लड़के अभिषेक त्रिपाठी की, जो इंजीनियर है और उसकी नौकरी लगती है एक ग्राम पंचायत में सचिव के तौर पर, और वो भी महज बीस हजार तनख्वाह में। खैर अभिषेक को वो नौकरी करनी तो नहीं है और सही बात भी है, शहर का एक लड़का बीस हजार की नौकरी के लिए गांव क्यों जाएगा, पर किस्मत के आगे किसी की चली ही कहाँ है। हाथ में कोई और काम न होने के कारण अभिषेक ने सोचा घर बैठने से तो अच्छा है नौकरी ही कर ले। अब अभिषेक गांव पहुंच तो जाता है, लेकिन उसका वहां मन नहीं लगता। उसका दोस्त उसे कैट के एग्जाम की तैयारी के लिए कहता है। बस फिर क्या, गांव से निकलने की लालसा और ज्यादा पैसे कमाने का जोश अभिषेक के सर चढ़ जाता है। वो खूब मेहनत करता है। रुकिए रुकिए, कहानी इतनी भी सिंपल नहीं है। इस दौरान अभिषेक की जिंदगी में बहुत रुकावटें आती हैं। एक तो ऑफिस का काम, दूसरा ये कि गांव है, बिजली तो हमेशा मिलेगी नहीं, तो जब बिजली नहीं होगी तो आदमी पढ़े कैसे। इसके लिए अभिषेक तिगड़मबाजी करता है और जिसमें उसकी हेल्प करता है उसका दोस्त विकास। इस कहानी में आपको इमोशन, सोशल मैसेज, गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन, यूनिटी, कॉमेडी, एक्शन सब देखने को मिलेगा।
बाकी पूरी कहानी जानने के लिए आपको वेब सीरीज देखनी होगी। अगर सब यहाँ जान लेंगे तो वेब सीरीज का मजा खराब हो जाएगा। इसे आप अमेज़न प्राइम वीडियो पर देख सकते हैं। इसकी I am D B rating आठ पॉइंट नौ है। आठवीं वेब सीरीज है ग्रहण, जिसके डायरेक्टर रंजन चंदेल हैं। इसकी स्टार कास्ट की बात करें तो जोया हुसैन, अंशुमान पुष्कर, टिकम जोशी, शहीदुर रहमान, वमिका गबी और पवन मल्होत्रा इसके लीड रोल में नजर आए हैं। थाने में एस पी के आने से पहले दिखने वाली महिला सिपाही या फिर बैकग्राउंड में घास काटने वाली कैंची लेकर कपड़ा जैसे काटते निकल गए माली के पासिंग शॉट खटकते हैं। बेताब और शोले के संदर्भों के साथ शुरू होने वाली वेब सीरीज ग्रहण अच्छा मनोरंजन करने में कामयाब रही है। सीरीज दो धाराओं में एक साथ बहती है और दोनों धाराओं का संगम बनाती है। इसकी नायिका अमृता सिंह है। वेब सीरीज ग्रहण की कहानी साल दो हज़ार सोलह और साल उन्नीस सौ चौरासी में अलग अलग चलती है। किस्सा एक टीवी जर्नलिस्ट की हत्या से शुरू होता है। पुलिस महकमे में सियासी दखलंदाजी से आगे बढ़ता है। बीच में पुलिस अधिकारी के कनाडा वाले प्रेमी का मोड़ भी है। लेकिन हाईवे पर कहानी पहुंचती है जब फील्ड ड्यूटी में रोज रोज की अड़ंगेबाजी से तंग एस पी इस्तीफा दे देती है और डी आई जी उसे बना देते हैं अठारह सौ चौरासी के सिंह दंगों की फिर से खुली जांच का प्रभारी। रंजन चंदेल ने अनुराग कश्यप स्कूल में फिल्म मेकिंग के पहाड़े सीखे हैं। कहानी भी उन्होंने शैलेंद्र कुमार झा के साथ मिलकर सही चुनी है। इसे आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं। इसकी I am D B rating आठ पॉइंट चार है। नौवीं वेब सीरीज है Tabbar. जार पिक्चर्स के बैनर तले निर्देशक अजीत पाल सिंह के निर्देशन में बनी है। इसे आप सोनी लिव पर देख सकते हैं। इसमें पवन मल्होत्रा, सुप्रिया पाठक, गगन अरोड़ा, रणवीर शौरी प्रमुख भूमिका में हैं। यह एक क्राइम ड्रामा है। वेब सीरीज पंजाब की ग्रामीण पृष्ठभूमि पर तैयार की गई है। इसका शीर्षक भी पंजाबी में है, जिसका मतलब परिवार होता है। ये वेब सीरीज अपने शीर्षक पर सौ फीसदी खरी उतरती है, या यूं कहें कि इसका शीर्षक इस वेब सीरीज की मूल भावना का सच्चा प्रतिनिधित्व करता है, क्योंकि इसमें भी एक मिडिल क्लास फैमिली की जद्दोजहद दिखाई गई है। इस फैमिली में एक पिता, माँ और उसके दो बच्चे होते हैं। यह फैमिली भी किसी सामान्य मध्यवर्गीय परिवार की तरह आर्थिक रूप से संघर्ष करती है। अपने बच्चों की देखभाल करते हुए उनके जरिए अपने सपने पूरा करना चाहती है। अपनी खुशियों के लिए परिवार का हर सदस्य कड़ी मेहनत करता है। लेकिन एक दिन उनकी सामान्य जिंदगी में तूफान आ जाता है, जब उनके लिए छोटी सी खुशी का एक मौका मिनटों में दुस्वप्न में बदल जाता है। यहीं से शुरू होती है वेब सीरीज की असली कहानी। इसकी I am D B rating की बात करें तो आठ पॉइंट तीन है। दसवीं वेब सीरीज है Breathe. कहानी है एक बाप की जिसका बेटा फेफड़ों की बीमारी से जूझ रहा है, जिसको बचाने का सिर्फ एक ही तरीका है कि उसके फेफड़ों का ट्रांसप्लांट हो जाए। लेकिन इसमें दिक्कत यह है कि वेटिंग लिस्ट में उसका नंबर पांचवा है और सिर्फ इतना ही नहीं है कि उसका नंबर पांचवा है, बल्कि सबसे बड़ी समस्या है उसके ब्लड ग्रुप की, क्योंकि उसका blood group A B negative है। अब ये चीजें डैनी को अंदर से इतना तोड़ के रख देती हैं कि वो क्राइम का रास्ता अपना लेता है। डैनी अस्पताल से उन सभी डोनर्स की लिस्ट चुरा लेता है जिनका blood group A B negative है। वेब सीरीज में डैनी और उसके बेटे की कहानी के अलावा एक और कहानी समांतर चल रही है, कबीर सावंत की कहानी। कबीर सावंत की बेटी की एक हादसे में मौत हो गई थी और वो सदमे में चला गया, जहां उसे लगता है कि उसकी बेटी अभी जिंदा है। इस हादसे से निकलने में रिया यानी कबीर की बीवी को तीन साल लगे, लेकिन बदकिस्मती ने कबीर का पीछा नहीं छोड़ा और डिप्रेशन की वजह से उसने शराब का सहारा ले लिया। अब एक बार डैनी की कहानी पर आते हैं। डैनी अब तक दो डोनर्स को मार चुका है, लेकिन अब कबीर को ये दोनों मौतें नेचुरल नहीं लगती। उसे लगता है कि ये हादसे नहीं बल्कि मर्डर है।
है, जिसकी तहकीकात करने पर पता चलता है कि ये सब करने वाला कोई एक सीरियल किलर है जो A B negative blood groups वाले लोगों को ही मार रहा है। और अब उसका अगला टारगेट उसकी बीवी रिया है, क्योंकि उसका ब्लड ग्रुप भी ए बी नेगेटिव ही है। अब कबीर सावंत अपनी बीवी को बचा पाता है या नहीं और क्या जोश का इलाज हो पाएगा, उसे उसका डोनर मिल पाएगा, इसका जवाब आपको मिलेगा अमेजॉन प्राइम पर। इसकी स्टार कास्ट की बात करें तो आर माधवन, अमित साध, सपना पब्बी इसके लीड रोल में नजर आए हैं। इसकी I am D B rating आठ पॉइंट तीन है। ग्यारहवीं वेब सीरीज है Rangbaaz डर की राजनीति, जिसके डायरेक्टर सचिन पाठक जी हैं। इसकी स्टार कास्ट की बात करें तो विनीत कुमार सिंह, गीतांजलि कुलकर्णी, विजय मौर्य इसके लीड रोल में नजर आए हैं। नब्बे के दशक की राजनीति और गैंगस्टर दो ऐसे टॉपिक है जिन पर लोग आज भी पूरे चस्के के साथ गपबाजी कर लेते हैं। दोनों के बीच की लकीर न जाने कितने नामों पर आकर लगभग मिट जाती है। इन्हें जनता ने बाहुबली कहा। जी फाइव के शो Rangbaaz का यह तीसरा सीजन है। यह शो इस बार एक ऐसी कहानी लेकर आया है जिसमें गैंगस्टर खुद राजनीति का हिस्सा है। इसमें शाह हारून का बचपन, उसके नेता बनने का सफर, उसकी जिंदगी का प्यार और शादी, उसके दोस्त और दुश्मन, उसका रॉबिनहुड अंदाज और उसकी दबंगई, सब कुछ एक एक करके सामने आता है। उसका नाम और उसका काम दोनों के बारे में कोई खुलकर बात नहीं करना चाहता, मगर क्या उसकी ये सत्ता बेरोक टोक चलेगी, ये जानने के लिए आपको Rangbaaz डर की कहानी देखनी होगी। इसकी I am D B rating सात पॉइंट सात है। बारहवीं वेब सीरीज है Mirzapur, जिसके डायरेक्टर है करण अंशुमान और पुनीत करसना। इसकी स्टार कास्ट की बात करें तो पंकज त्रिपाठी, अली फजल, दिवेंदु शर्मा, श्वेता त्रिपाठी, विक्रांत मैसी जैसे एक्टर्स लीड रोल में नजर आए हैं। यह वेब सीरीज Mirzapur के कालीन कारोबार, तमचों के धंधे और पुलिस राजनीतिकों के इर्द गिर्द घूमती है। वेब सीरीज की एक बड़ी खासियत यह है कि यह बड़े पर्दों की तरह केवल एक ही नाम या पात्र पर केंद्रित नहीं रहती, बल्कि हर पात्र को उसके किरदार को पूरी तरह निभाने का मौका देती है, वो इसमें दिखाई देता है। कॉलेज की राजनीति से लेकर विधानसभा की राजनीति तक हर गठजोड़ दिखाई देता है। पुलिस का अच्छा और बुरा दोनों किरदार दिखाए गए हैं। उनकी मजबूरी और जरूरत को भी बेहतर तरीके से दिखाया गया है। इसे आप अमेज़न प्राइम पर देख सकते हैं। इसकी I am D B rating आठ पॉइंट पाँच है। तेरहवीं वेब सीरीज है Khakee the Bihar chapter. Netflix Bihar cadre के I P S अफसर अमित के एडवेंचरों की कहानी लेकर आया है, जो उनकी किताब बिहार डायरीज में दर्ज है। इस सीरीज में अमित के किरदार में टीवी के चर्चित अभिनेता कर्ण टेकर है। सीरीज का निर्देशन भव धुलिया ने किया है। खाकी की कहानी इस किताब में लिखी गई घटनाओं का स्क्रीन रूपांतरण है। बिहार पुलिस, राज्य की सियासत, जातिगत समीकरण और भेदभाव से निकले बाहुबलियों के बीच गठजोड़ और तकरार का रोमांचक खाका खींचा गया है। घटनाएं असली हैं, मगर कुछ नामों और जगह को बदला गया है। जयपुर के I P S अफसर अमित को बिहार कैडर मिलता है। सदी की शुरुआत है और बिहार में जंगल राज है। अपराधियों का इस कदर बोलबाला है कि राजधानी पटना में भी अपहरण की वारदातें होती रहती हैं। अगड़े पिछड़ों, अमीर गरीब के बीच की खाई से निकला चंदन महतो अपराध की दुनिया में बड़ा नाम कमाना चाहता है, फिर चाहे इसके लिए पच्चीस लोगों का सरेआम नरसंहार ही करना हो। महतो के पास उसकी जाति के लोगों का साथ और पीठ पर सत्तासीनों का हाथ है, मगर उसकी दिन ब दिन बढ़ती हिमाकत जब उसके हिमायतियों के लिए ही खतरा बन जाती है तो उसके बुरे दिन शुरू होते हैं और I P S Amit उसे पकड़ने के मिशन में जुट जाता है। पूरी कहानी के लिए आपको यह वेब सीरीज देखनी होगी। इसकी I am D B rating आठ पॉइंट पाँच है। चौदहवीं वेब सीरीज है Maharani, जिसके डायरेक्टर करण शर्मा है। इसकी स्टार कास्ट की बात करें तो हुमा कुरैशी, सोहम शाह, अमित सयाल, प्रमोद पाठक, विनीत कुमार, ईमान अल जैसे एक्टर्स इसके लीड रोल में नजर आए हैं। इसे आप सोनी लिव पर देख सकते हैं। बीमा भारती की लालू प्रसाद यादव से, रानी भारती की राबड़ी देवी से और नवीन कुमार की नीतीश कुमार से समानता आंशिक और संयोग मात्र है, यह पूर्ण सच नहीं है। यह उन्नीस सौ नब्बे के दशक के आखिरी दौर वाले बिहार में लालू राबड़ी शासन से प्रेरित है। असली किरदारों और घटनाओं के रेसे लेकर कल्पनाओं से बुनी कहानी है, जिसमें बिहार की राजनीति के तमाम रंग हैं। बिहार की जन चेतना में राजनीति सदा शीर्ष पर रही है, मगर विडंबना है कि वहां की जनता ने लोकतंत्र के चर्चित और हास्यप्रद प्रयोग देखे हैं। गद्दी खोने वाला मुख्यमंत्री रातों रात अपनी सुहागन गृहस्थी पत्नी को, जो शायद कभी किसी बैठक या सभा में नहीं गई, राजनीतिक वारिस बनाकर अपनी कुर्सी पर बैठा देता है। सफेद खद्दर के कुर्ते और जैकेट वाले मुख्यमंत्री की जगह पार्टी के मंत्रियों, विधायकों, नेताओं को सूती बनारसी साड़ी ओढ़े, चौड़े माथे पर बड़ा गोल टीका लगाए उसकी पत्नी लीडर के रूप में मिलती है, जो पद की शपथ ग्रहण करते हुए थरथराती, गलत शब्द उच्चारती और साइन की जगह अंगूठा लगाती है। वह राज्य की जनता की सर्वोच्च प्रतिनिधि बन जाती है। इस दौर में बिहार की राजनीति फंतासी से अधिक रोचक थी। यह देश के इतिहास में दर्ज है। इसकी I am D B rating सात पॉइंट नौ है। पंद्रहवीं वेब सीरीज है Delhi Crime. यह वेब सीरीज निर्भया कांड की कहानी को दिखाती है। निर्भया केस के वक्त पूरी दिल्ली गुस्से से उबल रही थी। पीड़ित लड़की के परिवार और मुजरिमों के वर्जन से कई डॉक्यूमेंट्री और छोटी छोटी फिल्में बन चुकी हैं, मगर इस पूरे मामले में पुलिस का वर्जन अभी तक सामने नहीं आया था। ऐसे में डायरेक्टर रिची मेहता की ये सीरीज एक छुटी हुई कड़ी की तरह है। दिल्ली क्राइम की सबसे खास बात यह है कि इसमें गैंगरेप की भयानक घटना को बिल्कुल नहीं दिखाया गया है, लेकिन उस रात क्या हुआ ये हमें अलग अलग किरदारों के बयान से पता चलता है। इस सीरीज का नैरेटिव दर्शकों की याददाश्त के भरोसे काम करता है। इस केस में पुलिस जांच किस तरह आगे बढ़ी, मात्र बहत्तर घंटे में इस भयानक केस को सुलझाने के लिए क्या क्या किया गया, ये सब इस सीरीज में काफी डिटेल में दिखाया गया है। निर्भया केस के पुलिस वर्जन को जानने के लिए आपको दिल्ली क्राइम देखनी होगी। इसे आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। इसकी I am D B rating आठ पॉइंट पाँच है। सोलहवीं वेब सीरीज है दहन। विक्रांत के डायरेक्शन में बनी वेब सीरीज दहन में टिस्का चोपड़ा और सौरभ शुक्ला लीड रोल में नजर आए हैं। इस सीरीज में ये दिखाने की कोशिश की गई है कि विकास की रफ्तार को अंधविश्वास के जरिए प्रभावित किया जा सकता है। कुछ लोग अंधविश्वास का अपने निजी हित में फायदा उठाते हैं। दहन का मुख्य प्लॉट अंधविश्वास और तथ्यों के बीच लड़ाई पर आधारित है। यह वेब सीरीज राजस्थान के एक काल्पनिक गांव सैलेशपुरा, जिसको मुर्दों की धरती कहा जाता है, पर है। वहां ऐसी मान्यता है कि सदियों पहले एक मायावी ने सैलेशपुरा गांव के लोगों को श्राप दिया था। उस मायावी की आत्मा गांव के पास एक पहाड़ी में कैद की गई है। यदि वो आत्मा बाहर आती है तो हर तरफ तबाही मचा देगी। सलेशपुरा प्राकृतिक संसाधनों से परिपूर्ण है, जिससे गांव वालों की तरक्की के दरवाजे खुल सकते हैं, लेकिन गांव वालों को लगता है कि खुदाई से मायावी जाग जाएगी। अब ऐसे में कहानी क्या मोड़ लेती है, इसके लिए आपको ध्यान देखनी होगी। इसे आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं। इसकी I am D B rating सात पॉइंट एक है। सत्तरवीं वेब सीरीज है माई। साक्षी तंवर और वामिका गब्बी ने सीरीज में लीड रोल निभाया है, जो माँ और बेटी के हैं। इस सीरीज का निर्देशन अतुल मोंगिया और अंशा लाल ने किया है। माई एक इन्वेस्टिगेटिव थ्रिलर सीरीज है, जिसमें एक मां की अपनी बेटी के कातिल और कारण की खोज की कहानी दिखाई गई है और इस क्रम में बात बदले तक पहुंचती है। साक्षी तंवर ओ टी टी स्पेस में काफी टाइम से एक्टिव है, मगर यह पहली सीरीज है जिसकी कहानी का केंद्र वो है। साक्षी ने इस भरोसे को टूटने नहीं दिया और मिडिल क्लास माँ के किरदार में जान डाल दी है। क्या एक माँ अपनी बेटी को इंसाफ दिलवा पाएगी या नहीं, इसके लिए आपको ये वेब सीरीज देखनी होगी। इसे आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। इसकी I am D B rating सात पॉइंट एक है। अठारहवीं वेब सीरीज है कैट। इस वेब सीरीज के हर फ्रेम में पंजाब दिखाई देता है। रणदीप हुड्डा कैट में पुलिस के मुखबरी बने हैं। इस सीरीज के क्रिएटर बलविंदर सिंह जुंजुआ हैं। अपराध, भाईचारे, जासूसी और पारिवारिक प्रेम की इस कहानी में आपको कई ट्विस्ट देखने को मिलेंगे। रणदीप हुड्डा के किरदार का नाम गुरनाम सिंह है। पुलिस ऑफिसर सहताब सिंह गुरनाम को पंजाब में जड़ तक पसरे ड्रग रैकेट का पर्दाफाश करने के लिए चुनता है। गुरनाम सिंह का भाई ड्रग पेडलर है, उसे अपने भाई को बचाना है। गुरनाम के इस मिशन में कई तरह की पेचीदगी है, भाई की जिंदगी है। कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती है, गुरनाम को बीती जिंदगी के कुछ काले पन्नों का सामना करना पड़ता है। क्या वो इन सब में कामयाब हो पाएगा? कैट इसकी ही कहानी है। इसे आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। इसकी I am D B rating आठ पॉइंट नौ है। उन्नीसवीं वेब सीरीज है सेक्रेड गेम्स, जिसके डायरेक्टर विकास मोटवाने और अनुराग कश्यप जी हैं। इसकी स्टार कास्ट की बात करें तो नवाजुद्दीन सिद्दीकी, सैफ अली खान, राधिका आप्टे, इलनाज निरोजी, पंकज त्रिपाठी इसके लीड रोल में नजर आए हैं। इसकी कहानी अस्सी के दशक में मुंबई के एक हिंदू डॉन गणेश गायतोंडे की वापसी से शुरू होती है। सालों से गायब गणेश एक मेगा डॉन है और पूरा शहर उसके नाम से थर्राता है। गणेश अचानक एक दिन मुंबई पुलिस के इंस्पेक्टर सरताज सिंह को फोन करता है और उसे पच्चीस दिनों में मुंबई को खत्म करने की एक सीक्रेट योजना के बारे में बताता है। लेकिन इससे पहले कि सरताज कुछ और जान पाता, गणेश खुद को गोली मार लेता है और सरताज के सामने छोड़ देता है कई सारे सवाल। मुंबई को पच्चीस दिनों में कैसे खत्म किया जाएगा? गणेश ने सिर्फ सरताज सिंह को ही फोन क्यों किया? गणेश के वापस आने और फिर आत्महत्या कर लेने के पीछे क्या कारण है? एक किताब के करीब नौ सौ पन्ने की कहानी जो किसी शहर का चालीस साल का राजनीतिक सामाजिक इतिहास भी है, उसे एक वेब सीरीज में समेटना मुश्किल काम है, लेकिन इस वेब सीरीज में इसे बेहतरीन तरीके से दिखाया गया है। सेक्रेड गेम्स के कथन का अंदाज नएपन का एहसास कराती है। इसे आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। इसकी I am D B rating आठ पॉइंट पाँच है। बीसवीं वेब सीरीज है ताजमहल उन्नीस सौ नवासी। जिंदगी क्या है, प्यार क्या है, दोस्ती क्या है, ऐसे कई सवाल है जिनका हमारी जिंदगी में कभी ना कभी हमसे ताल्लुक पड़ता ही है। हम इन सवालों के जवाब ढूंढने में सारी जिंदगी बिता देते हैं। ये वेब सीरीज इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द बनी है। इक्कीसवीं सदी के तड़के के साथ उन्नीस सौ नब्बे के दशक की भारत की तस्वीर इस सीरीज में देखने को मिलती है। सीरीज में किरदार अलग अलग हैं और उनकी कहानियां भी अलग अलग हैं। सीरीज में सबसे बढ़िया देखने लायक है सिनेमेटोग्राफी। इस सीरीज में फिलोसफी की बात होती है जो आपको जिंदगी का ज्ञान बताती है। कई किस्से ऐसे साझा किए जाते हैं जो सुनने में बड़ा मजा आता है। इसके अलावा दोस्ती, प्यार और उसे निभाने के तरीके कुछ ऐसी चीज है जो आपके दिल में उतर जाती हैं। ऐसे में कुछ वक्त निकालकर इस सीरीज को देखना जरूर बनता है। इसे आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। इसके I am D B rating सात पॉइंट पाँच है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।